आगे बढ़ते हैं विकानेर से बड़ी खबर है भुकम के तेज जट के महसूस हुए हैं दोपहरे एक बज़ कर 42 मिनट पर भुकम के तीवर जट के महसूस के गए है भीकानेर में लेकिन भुकम से फिलहाल किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है लेकिन एक बारगी के लिए ज इसमें पता लगे कि हाम भुकम उस समय आ रहा है अर्थक्वेक की वो सिती वो रेक्टर स्केल वो तेज भुकम के तेज के मिकानेर महसूस देते हैं चुले आपको बताते हैं संबाराता जियाओदीन खान के एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट निवाई में भुमाफिया का नया ओफर मंदिर माफिय की जमीन पर शुरू किया है ओफर खंड देवत रोट पर जालं धरनाथ मंदिर की जमीन को लेकर आरोप है पैसे लाओ और एग्रीमेंट करवाओ और बंजाओ 99 साल के लिए जमीन के माले की अपनी और से एक नया ओफर ये चला रहे हैं और ऐसे में कई भुमाफियाओं पर एग्रीमेंट करवाने के आरोप भी नियाम विरुद्र जाकर मंदर माफिय की जमीन खरीत फूरुप के आरोप पर लगेए किसी पर फाम हाउस तो किसी पर कालोनी काठीने के आरोफ गैर है कि किरात रौत में पर बहुँ का निरुए लेकिन मंदर माफी की जमीन थी अब इस मंदर माफी के 177 में बीघा बेश टीमती जमीन को खुर्द बुर्द करने क्या रोप लग रहे हैं लेकिन सवाल यही कि आखिर क्यों नहीं जा रहा दिवस्थान वभा का इस और कोई ध्यान और साने प्रशासन भीस पर कोई कारवाई क्यों नहीं क सबसे बड़ा यही कि जब मंदर माफी की जमीन पर लगातार ओफर्द निकाले जा रहे हैं कारवाई वहाँ पर हुई क्यों नहीं और ऐसे भूमाफी अब तक चुंगल से बाहर क्यों खूम रहे हैं क्या जानकारी इस पूरी रिपोर्ट के दौरान आपको देखने को मिली देखिए देखिए सबसे एहम बात यह कि जलंदरनाद का जो मंदिर है निवाई के अंदर रिस्तित और नास संपरदाए के जो संत ते उनका यह मंदिर है और काफी एतियासिक और प्राचीन मंदिर है वहाँ पर पुराने टाइम के शिलालेक भी लगे हुए चुकि सबसे एहम बात यह है कि जब वहाँ पर जो आसपास की 177 वे बिगा जो जमीन थी मंदिर माफी की जमीन थी मंदिर माफी की जमीन का मतलब बताना जाएंगी यह वो जमीन होती है जो वहाँ के सेवादार होते हैं उसके परिवार वहां से उससे भरन पोशन कर सकते हैं चूकि जो पर सेवादार थे उन्होंने एक कलत तरीके से पहले अपना ट्रस्ट बनाया ट्रस्ट को देवस्तान विवाग में रजिस्टर्ट करवाया उसके बाद वहां के लोग एक नया ओफर लाते हैं भूमाफिया उसे मिली भगत होती है और जमीन के उपपर किष्टों के अंदर किस 169 है उसमें साफ तोर के ओपर यह कि इस तरह का प्रावदा नहीं है मंदिर माफी की जमीन के ओपर किसी तरह का कोई लीस पर नहीं दिया जा सकता लेकिन साफ तोर पर जो हमारे पास जो एग्रिमेंट जो है उसके अंदर साफ लिखा हुआ है कि जो यह जमीन है वह निन्या आतो रात हुआ हो, पिछले कई सालों से ये खेल चल रहा था, इसको लेकर शिकायते भी की गई, तमाम अधिकारियों को शिकायत की गई, लेकिन राजस्विबाग के जो जिम्मेदार अधिकारी हैं, क्योंकि मंदिर माफी की जो जमीन होती है, क्योंकि सरकार के अधीन में आत करता है जेती देखती हैं साफ तोर के उपर एक एग्रिमेंट जो तीन एग्रिमेंट हमारे पास हाथ लगें ऐसे ही कई दर्चनों एग्रिमेंट हैं जो जो महां पर जो कह सकते हैं कि सेवादार जो हैं आस पाउनाद बुद्धी और अन्य जो लोगों की तरफ से भूमाफिय होता है वहाँ पर अवेद निर्मान होता है तो उसकी जिम्मेदारी वहाँ के राज़त सुईबाग की अधिकारी की होगी लेकिन राज़त सुईबाग की अधिकारी गहरी नीद में सोते रहे पहले वहाँ पर कोलोनिया काटी कहीं एग्रिमेंट होते रहे एग्रिमेंट भ का मन्दिर माफी कि जमीन को खुर्धबॐत किया जा रहा और दिख itself की जमीन को लेकर बवाल हुआ हो पूर में कि गई वाल हो चुके हैं कहीं तरह के आंदोलन हो चुके हैं किस तरह से भूमाफिया मंदिर माफी की जो आरो बिगा जमीने थी उन पर कभजा कर चुके हैं और कई वार आरो परत्यारों के दोर लगते हैं लेकिन उन सब के बावजूद भी परशाशन की तरफ से भूमावियाओं को खुली छूट देना अपने आप में कई सवाल खड़े करता जी जे ती बिल्कुल ज्यावदिन औ सब्सक्राइब करने के लिए उसको दे सकते हैं लेकिन यहां पे जो सेवादार हैं आज बुद्धिपाव और उनके जो चेले हैं उनकी तरफ से लग लोगों को अंदर किसी को थी बिगार बताये हैं जमीनों के की मत के साफ तोर के ऊपर आप देख सकते हैं की जो एक्रिमेंट हूए उन इंग्रिमाट में लिखावाई कि निन्यार्मेंवे साल की लिज्ट पर दिया जाता है तो कि साथ से लिज़ी माधिये क्यों कि यह वो जमीन देविस्तान विबाग के अदीन आती है और एक सेवादार की तरफ से भूमाफिया को इसका एग्रिमेंट लिखके दे देना फिर वो भूमाफिया महाँ पर कॉलोनी काट देते हैं और कॉलोनी काटने के बाद तमाम तरीकी की सुईदा वहाँ पर ले रहे हैं तो ऐ ऐसा नहीं कि रातो रात होता हो क्योंकि मैंने पहले भी गाया कि रातो रात नहीं हुआ पिछले कई सालों से यह खेल चल रहा था ऐसे माब यह पूरा मामला उटके आया लेकिन उसके बावजूद भी जो निवाई का जिस्तानी परचा चैने इस पूरे मामले को दबाने मे अब सकपड़ों की मामले करने के बाद देवस्तान गवाघ क्यों को कारवाई करने कीी ने करने को लिखते हैं काफी दिन हो जाते हैं लेकिन अब तक कारवाई नहीं हो पाती चुक्कि इस पूरे मामले को लगातार कोशिश की जा रहे का इसी array को से सेटल हो जाए यह पूर मामला हो, मंदिर माफ Gerマी की जो जमाइने ऊंका जो मामला हो, उनके ओपर पहले ये होता Courtney किया जाता है, काफे दिनों तक रहा जाता है, फिर फिर कोट की शरन ले लिए जाती हा, उस पर इस्टे ले ले ही आया जाता है, उसी तरह का मामला भी ईहान पे सामने पुरिजान कारवाई होगी बहुत-बहुत शुकरी आप उन्हानकारी के लिये जिया दिन और साथ